वापसी हो पाएगी, यही आज का हमारा बड़ा सवाल है। गुजरात में क्या बदलाव की बयार बहेगी या फिर एक बार फिर से गुजरात में वही सत्ताधारी पार्टी होगी और उन्हीं का जो यहाँ पर हम देख रहे हैं एक के बाद एक जिस तरह से उन्होंने काबिज यहाँ की सत्ता पर वो हैं वही चलेंगे, अपने आप में एक बड़ा सवाल है। हालांकि जनता तय करेगी, चुनाव सर पर है, आम आदमी पार्टी, congress, बीजेपी, एमआईएम। देखिए ये मंच सज चुका है, लगातार हम आपको बता रहे हैं कि हमारा जो अगला सेशन है वो बहुत ही ज़्यादा खास है। खास इसलिए हो जाता है कि केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल अब से थोड़ी देर में हमारे साथ यहाँ पर मंच पर जुड़ेंगे। तो अब सीधे ये सेशन देखना होगा कि आखिर जो सवाल हमारे यहाँ पर हैं वो देखिए अब यहाँ आ गए हैं। जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल जी का। और इसी के साथ साथ जी चौबीस कलाक के हमारे एडिटर दीक्षित सोनी जी ये सेशन करेंगे। Over to you Dikshit ji.
नमस्कार, जी मंच में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। और जी मंच में फिलहाल केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आज दिन भर इस मंच पर हमने गुजरात के विधानसभा चुनाव 2022 की बातें की हैं। सभी पार्टी के नेता आज हमारे इस मंच में उपस्थित रहे हैं और मुद्दों की बात हुई है, विचारधारा की बात हुई है और कैसे ये महासंग्राम लड़ा जा रहा है उन सारे विषयों पर बात हुई है। लेकिन आज जब हमारे साथ केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल साहब हैं, तब हम उनसे सीधे बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार गुजरात में उनके दौरों के दौरान उन्होंने क्या पाया और किस तरह का माहौल है। पीयूष जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है जी मंच में। और आज दिन भर हम लोग 2022 के विधानसभा चुनाव की बातें कर रहे हैं, सभी नेताओं से बातचीत की है, सभी पार्टी के नेताओं से बातचीत की है। मुझे याद है आप भी लगातार गुजरात के दौरे पर है, पाटन आप गए थे, सूरत आप गए थे, किस तरह का माहौल आपको लगा और क्या कहेंगे?
धन्यवाद भाई साहब, आपने मुझे मौका दिया और जी को भी मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई कि आपने इतने महत्वपूर्ण चुनाव के बीच हम सबको एक जनता के साथ संवाद करने के लिए आमंत्रण किया।
लगभग डेढ़ महीने से मेरा लगातार कोई ना कोई कारण से गुजरात आने का मौका मिला है। जैसा आपने ठीक फरमाया, पाटन और पाटन में तो ग्रामीण क्षेत्र, खेडूतों के बीच में चर्चा, विचार विमर्श, साथ ही साथ सोमनाथ, जूनागढ़, उस इलाके में भी काफ़ी जाने का मौका मिला। यात्रा जब निकली थी तो यात्रा के साथ भी मुझे लगभग छोटी-छोटी इलाकों तक पहुंचने का एक सौभाग्य मिला। सूरत हो, राजकोट हो, वडोदरा हो, अहमदाबाद हो, जहां-जहां पे एक सेंस, जो पल्स देखने को मिली, वास्तव में कोई मैदान में सामने दिख ही नहीं रहा था। आखिर एक चुनावी माहौल में दिखती है कि दूसरी पार्टियां भी है, पार्टी का कुछ प्रचार चल रहा है, पार्टी का कोई ना कोई कार्यकर्ता दिखते हैं, झंडे दिखते हैं, गाड़ियां दिखती हैं, कोई कार्यालय दिखते हैं जब आप सड़कों पे भी जा रहे हो। मेरे को तो ताज्जुब ये हुआ कि मुझे कोई ऐसा पल्स नहीं दिखा कि कोई मैदान में संघर्ष चल रहा है। हो सकता है कि उनका चुनावी दौरा शुरू होने में उनको विलंब हुई हो, लेकिन हाल में ही मैं सूरत में था। सूरत में तो ऐसा माहौल देखा कि 16 की 16 सीटें लगभग एक तरफा बीजेपी के साथ आशीर्वाद देंगी और शायद चुनाव का मार्जिन ऐसा होगा कि हमने कभी इतिहास में नहीं देखा होगा। तो ये बड़ा विचित्र चुनाव है। इस चुनाव में वास्तव में कोई टक्कर पे दिख ही नहीं रहा है।
लेकिन आम आदमी पार्टी का तो दावा है कि इस बार वो सरकार बनाने जा रहे हैं और रिकॉर्ड ब्रेक वोटिंग परसेंटेज पाने जा रहे हैं।
वैसे ये, ये दौरा हमने उनसे उत्तराखंड में भी देखा है, हमने उत्तर प्रदेश में भी देखा है। ये दौरा करने में तो आपके मंच पे आके या कोई एक दो प्रेस कॉन्फ्रेंस में दौरा करने में तो कोई टैक्स भी नहीं लगता है। तो दौरा करना तो बड़ा आसान है। मैं समझता हूँ वास्तव स्थिति ये है कि एक कागजी नेता बनके सिर्फ अनाप शनाप प्रोमिसेस करना, जो लगभग गुजरात की समझदार जनता समझती है कि असंभव से है, और दिल्ली के एक शहर को चलाना, एक it's a city state after all, एक सिटी स्टेट को चलाना और उसमें एक तरफा ही रेवेन्यू आना है जिसमें कोई खर्चे तो है नहीं, खर्चे पूरी केंद्र सरकार दिल्ली को इंफ्रास्ट्रक्चर देने में लगाती है, सेंट्रल दिल्ली एनडीएमसी एरिया में लगाती है, कॉरपोरेशन अपना काम करती हैं।
जी।
तो मैं समझता हूं कि एक प्रकार से एक फेल्ड मॉडल लेके वो गुजरात आए, पर गुजरात के लोग इतने समझदार हैं, लोगों की इतनी सूझबूझ है कि उनको भ्रमित करना इतना आसान नहीं है।
गारंटी की बात लगातार अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी कर रही है और जिस तरीके से उन्होंने गारंटियां दी है, उनका ये दावा है कि कहीं ना कहीं इस गारंटी की ज़रूरत है गुजरात को और गुजरात इसी वजह से उनको वोट करेगा। और यहाँ तक कि अरविंद केजरीवाल खुद उनकी सीटें कितनी आएगी, वोटिंग परसेंटेज क्या होगा, वो सबको हम मीडिया को लिख कर दे रहे हैं।
<laughs> नहीं तो लिख के दे गए तो अच्छी बात है, वो पुराने कागज निकाल लो जो उत्तर प्रदेश में लिख के दिए थे, जो उत्तराखंड में लिख के दिए थे। जब केंद्र में चुनाव आया तब भी तो उन्होंने बहुत सारे दावे किए थे, 2014 में भी किए थे, 2019 में भी किए थे। एक समय पे तो मीडिया को भी लगने लगा था कि शायद बड़ा चमत्कारी रिजल्ट आएगा। दोनों चुनाव में साफ हो गए, 14 में भी 19 में भी। अब उत्तर प्रदेश में जो भी उन्होंने गारंटियां दी, जो भी लिख के पत्रकारों को लिख के छोड़ के गए, और वो जो नाटक होता है कि लाओ भाई कागज लाओ, मैं अभी यहाँ लिख के दे रहा हूँ, इन सबसे चुनावी राजनीति नहीं होती है। चुनावी राजनीति गली गली घूम के जनता का आशीर्वाद लेना पड़ता है।
पंजाब में
चुनावी राजनीति में अपने को हजारों लाखों कार्यकर्ताओं का खून पसीना और संघर्ष होता है। चुनावी राजनीति में वर्षों वर्षों का सेवा किया हुआ काम लोग सामने देखते हैं कार्यकर्ताओं के माध्यम से। तो मेरा मानना है कि, और इस प्रकार की गारंटीज अब कहना कि यहाँ पे प्राइमरी एजुकेशन फ्री होगी, अब उनको यहाँ तक ये भी नहीं मालूम है कि गुजरात में 50 साल से प्राइमरी एजुकेशन फ्री है। उनका कहना कि यहाँ पे मैं हेल्थ केयर फ्री दूंगा, उनको ये ध्यान में नहीं है कि 50 करोड़ लोगों को Modi ji health care free दे चुके हैं। तो मुझे लगता है ये जो काम ऑलरेडी हो गया उसको दोहरा के गारंटी के रूप में देना कोई मतलब नहीं रखता। और एक प्रकार से गुजरात की जनता ने वो दिन भी देखे हैं जब बिजली ना के बराबर मिलती थी, किसानों को नहीं मिलती थी, पानी नहीं थी, बिजली नहीं थी। यहाँ के खेडूतों ने बड़ा संघर्ष किया है और वो संघर्ष कोई भूला नहीं है। यहाँ के खेडूतों ने वो दिन देखे हैं कि कभी खाद नहीं समय पे मिलती थी। यहाँ के व्यापारियों ने वो दिन देखे हैं कि फैक्ट्री लगा लो लेकिन फैक्ट्री में बिजली नहीं आती थी। अब जो 20, 21, 22 वर्षों का माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का गुजरात से नाता रहा है, पहले मुख्यमंत्री के नाते, फिर केंद्र में प्रधानमंत्री के नाते, आज गुजरात ने हर घर, हर गांव, हर गली, हर खेत तक चौबीसों घंटे बिजली का स्वाद लिया। आज जो असंभव लगता था कि पानी हर गांव और हर खेत तक पहुंच जाएगा, आज खेत खेत तक पानी पहुंच गया है। यहाँ तक कि सौराष्ट्र हो, कच्छ हो, हर इलाके में आज पानी, पानी नर्मदा से पहुंचा है। और congress ने, अन्य अन्य दलों ने हर संभव कोशिश की, एनजीओज ने हर संभव कोशिश की कि गुजरात के विकास को रोका जाए। केंद्र सरकार जब विपरीत थी तब उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, उस समय के मुख्यमंत्री, उस समय के गृह मंत्री अमित शाह जी को परेशान करने का यथासंभव योजनाएं बनाई। लेकिन इनको जो गुजरात के लोगों के प्रति प्रेम है प्रधानमंत्री मोदी जी का, जो निष्ठा है, जो कर्तव्य भावना से उन्होंने गुजरात की सेवा की है, मैं समझता हूं गुजरात का हर एक व्यक्ति, हर एक नागरिक के दिल को उन्होंने छुआ है।
महंगाई और बेरोजगारी, ये दो ऐसे मुद्दे हैं जिसको लगातार विपक्ष उठा रही है और आप पर तंज कस रही है। क्या आपको नहीं लगता है कि गुजरात हो या देश की जनता हो, वो महंगाई और बेरोजगारी से परेशान है?
देखिए, जहां तक महंगाई की बात है, मुझे लगता है हमारे लोग अभी तक भूले नहीं हैं कि आज से 10-12 साल पहले तक, और मैं समझता हूं 2013 तक, जो महंगाई की दर लगभग डबल डिजिट इस देश ने स्वीकार कर ली थी कि 10-12% महंगाई हमारी महिलाएं, बहनें, माताएं सोचती थी 10-12% महंगाई तो आम मानी जाती थी। औसत महंगाई उन दिनों में साढ़े आठ नौ परसेंट होती थी जब यूपीए के पिछले 10 साल गए। प्रधानमंत्री मोदी जी आए, उसके बाद 2014-15 में पहली बार देश के इतिहास में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के साथ करार किया गया कि ये उनकी प्राथमिकता रहेगी कि उन्होंने महंगाई को चार दश, चार प्रतिशत प्लस माइनस टू परसेंट पे रखना है, दो और छह के बैंड में रखना है।
जी।
ये पहली बार हुआ देश के इतिहास में। प्रधानमंत्री मोदी जी ने केंद्र सरकार की हर जोर, हर कदम उठाया। ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स माननीय अमित शाह जी के नेतृत्व में लगभग डेली मॉनिटर करते हैं कि सामान्य व्यक्ति के जीवन की जो डेली इसेंशियल्स हैं उसके प्राइस मूवमेंट्स क्या हैं, और उसके हिसाब से सरकार भी अपनी फिस्कल पॉलिसीज एडजस्ट करती है, रिजर्व बैंक भी कठोर कदम उठाता है, और दोनों मिला के, फिस्कल मॉनेटरी दोनों पॉलिसीज मिला के, मैं समझता हूं गत आज साढ़े आठ वर्षों में महंगाई की दर जो सामान्यतः दो डबल डिजिट रहती थी, चार साढ़े चार प्रतिशत पे औसतन आ गई है। आज की परिस्थिति एक विशेष है और उसमें भी अधिकांश कोविड तक हमने इसको संभाल लिया, लेकिन जो युद्ध हुआ और युद्ध के कारण अब फर्टिलाइजर को ले लीजिए, फर्टिलाइजर की कीमतें दस गुनी हो गई हैं, लेकिन हमने खेडूत के ऊपर, किसान के ऊपर वो बोझ नहीं आने दिया। केंद्र सरकार ने लगभग सवा दो लाख करोड़ अपने बजट पे ले लिया, पर किसानों को खाद सुरक्षित रूप में, आज पूरे विश्व में त्राही त्राही मची हुई है खाद की, भारत में किसानों को पर्याप्त मात्रा में खाद मिल रही है। उसमें हमारे मित्र मनसुख मांडविया जी ने जिस प्रकार से फर्टिलाइजर की मैनेजमेंट की, ये वास्तव में तारीफें करने लायक काम है। जिस प्रकार से नैनो फर्टिलाइजर का डेवलपमेंट किया प्रधानमंत्री मोदी जी ने, एक नया प्रयोग था, पर मोदी जी इनोवेशन और नए प्रयोग को लगातार समर्थन देते जाते हैं, चाहे वो वैक्सीन हो, चाहे नैनो फर्टिलाइजर हो, अलग-अलग प्रकार से वो रिसर्च को बहुत प्राथमिकता देते हैं। तो मैं समझता हूं महंगाई आज भी अब पिछले महीने से घट गई है, सितंबर से अक्टूबर में महंगाई घट के अभी 6.8% आ गई है। आप नवंबर के आंकड़े देखोगे और घट जाएगी और 2-3 महीने में अपने वो लेवल पे आ जाएगी, जबकि युद्ध खत्म नहीं हुआ है। जो विकसित देश है, आज यूके की महंगाई की दर आई है 11%, वहां साधारणतः क्या रहती थी 1-1.5%। अब आप सोचिए 1-1.5% तो 11% होगी। अमेरिका की साधारणतः एक से सवा परसेंट, दो परसेंट मैक्सिमम गई होगी, उनके यहाँ 9% तक गई, 10% तक गई। भारत जहां डबल डिजिट होती थी वहां आधी रह गई। और रही बात अनएम्प्लॉयमेंट की, आज आप देख लीजिए देश में जो अनएम्प्लॉयमेंट के नंबर्स आए हैं, लास्ट एनएसओ के सर्वे में वो घट के 7% पे आ गए, 7.2%। इसके अलावा आप ईपीएफओ का नंबर देख लो, लगातार वृद्धि हो रही है एम्प्लॉयमेंट में। मेरे ख्याल से फॉर्मल और इनफॉर्मल दोनों सेक्टर्स में आज लोगों के पास काम है, काम करने के लिए हमें निकलना पड़ता है। और मैं जब खेडूतों को मिला कि गुजरात के, तो वास्तव में वो तो कंप्लेन कर रहे थे कि सब आप मनरेगा हमारे यहाँ से ले जाओ, हमको लेबर नहीं मिलती है, किसानों को खेत में लेबर नहीं मिल रही आज के दिन।
जी,
तो मुझे लगता है कि ये प्रचार के लिए, राजनीतिक आरोप टिप्पा टिप्पणी करने के लिए तो ठीक है, पर वास्तव स्थिति ग्राउंड पे जनता समझती है।
यूपीए के समय की मुझे बात याद है, यही महंगाई और यही बेरोजगारी का मुद्दा लेकर आप निकले थे और यही मुद्दों के साथ आप सत्ता में वापस आए, सत्ता में आए थे। मेरे, मेरा मतलब यह है कि क्या आपने जितनी भी कोशिशें की है, कहीं ना कहीं आम आदमी को उससे राहत मिलती नजर आ रही है? कोशिशें भरपूर हुई है, परिस्थितियां भी काफी विपरीत थी, लेकिन आम आदमी को क्या महंगाई से राहत मिल पाई है?
भाई साहब, 2014 के चुनाव में जब हम आए थे तब आप याद करिए, भारत की अर्थव्यवस्था विश्व में जो सबसे कमजोर 5 अर्थव्यवस्था है, फ्रेजाइल 5, उसमें भारत को जोड़ा जाता था।
जी।
इससे ज्यादा शर्म की बात नहीं हो सकती।
उनको महंगे दर पे विदेश से F C N R B loans लेने पड़े थे, डिपॉजिट्स लेने पड़े थे, जिससे रुपए को थोड़ा टिका सके, नहीं तो रुपए की हालत दिनों दिन बिगड़ती जा रही। जो डेप्रिसिएशन ऑफ रुपी उस जमाने में थी, उसको हमने एकदम लगाम लगाई थी। आज भी आप देखो जो छह महीने में हुई है वो युद्ध के कारण, और जो अभी टाइटनिंग करी है यूएस फेड ने, उसमें भी डॉलर से थोड़ी कमजोर हुई रुपया, लेकिन पाउंड हो, येन हो, यूरो हो, इन सबके सामने रुपया मजबूत हुआ है, जो पहले कभी नहीं हुआ। भ्रष्टाचार जो चरम सीमा पे था, आप भूल रहे हैं 2014 में विषय बहुत सारे थे, कोलगेट, टेलीकॉम स्कैम, मिला मिला के 12-13 लाख करोड़ का तो भ्रष्टाचार सामने था लोगों के। हम उन सब मुद्दों को लेके आए थे। एक भ्रष्टाचार से पूरा राहत देश को देने का काम मोदी जी ने किया, महंगाई को लगाम लगाने का काम मोदी जी ने किया, स्टार्टअप्स और अन्य अन्य साधन से देश की आर्थिक स्थितियों को, रोजगार को, काम करने के मौके लोगों तक पहुंचाए। मैं समझता हूं बैंकों की जो एकदम अस्थिर हालत थी, जो कमजोर हालत में 14 में हमने सरकार संभाली, जब एवरग्रीनिंग की भी संभावनाएं खत्म हो गई थी, लोन को आखिर कितनी बार आप रिस्ट्रक्चर करोगे, कितनी बार एवरग्रीन करोगे, वो भी इतना हो चुका था कि बैंक लगभग टूटे पड़े थे, नए लोन देने की काबिलियत ही नहीं थी। उसको पूरे को मेहनत करके आईबीसी कोड लाके बैंकों ने कठोर कदम उठाए।
जी।
बड़े से बड़ा व्यक्ति कोई भी हो उसको राहत नहीं मिली।
जी। जी।
टेली बैंकिंग खत्म कर दिया कि दिल्ली से फोन जा रहे हैं, फलाने को लोन दो, फलाने को लोन दो, सब समाप्त करके आज बैंकों की एक मजबूत स्थिति बनाई है। आप देख रहे हैं कि बैंक स्टॉक्स जैसे स्टॉक मार्केट में तेज गति से पब्लिक पब्लिक सेक्टर बैंक्स के कभी आज तक ऐसे नहीं बढ़े, क्योंकि अब विश्वास लोगों का जीता है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने वास्तव में कर्तव्य भावना से दिन रात एड़ी चोटी एक करके देश का अंतर्राष्ट्रीय पटल पर भी मान सम्मान बढ़ाया, देश की आन मान आन बान शान सुरक्षित रखी, देश की सीमाओं को सुरक्षित रखा। इसी के वजह से आज सिर्फ भारत नहीं पूरे विश्व में सबसे लोकप्रिय नेता अगर कोई है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी।
लेकिन मध्यम वर्गीय जो परिवार है वो आज भी परेशान है पीयूष जी, और महंगाई की मार झेल रहा है, क्या आश्वासन देंगे आप उन्हें?
मध्यम वर्गीय परिवार ये भी समझते हैं एक तो अंतर्राष्ट्रीय स्थितियां उनके सामने भी हैं, ये भी उनके ध्यान में है कि लगातार सात, साढ़े सात, आठ वर्ष तक जो जो कदम उठाए गए उससे देश में एक स्थिरता आई है, नए व्यापार के मौके मिले हैं, नए उद्योग को बढ़ावा मिला है, एमएसएमई सेक्टर मजबूत हुआ है।
जी।
स्टार्टअप्स आज देखिए चार यूनिकॉर्न थे 2014 में, आज 107 108 यूनिकॉर्न्स हो गए। जो वैल्यूएशन यूनिकॉर्न्स की आज है शायद विश्व में थर्ड नंबर पे आ गए हैं हम।
जी।
ऐसे हमारी अर्थव्यवस्था जो दसवीं ग्यारहवीं नंबर पे थी आज पांचवें नंबर पे है। अगले चार साल साढ़े चार साल में हम विश्व की तीसरी लार्जेस्ट इकोनॉमी हो जाएंगे। भारत की अर्थव्यवस्था आगे चल के जो मैं देख रहा हूं दो हज़ार सैंतालीस तक लगभग बत्तीस पैंतीस ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था जीडीपी भारत की होगी और पूरी दुनिया ये देख रही है। आखिर आप सोचिए, ये एफटीएस करना, भारत के साथ व्यापारी संबंध बढ़ाना, भारत के साथ दोस्ती मित्रता बढ़ाना, ये सब क्यों किया जा रहा है? लोगों को दिख रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो अर्थव्यवस्था को जो जिस प्रकार से संयोजित किया है, जिस प्रकार से भारत को मजबूत बनाया, एक स्टेबल प्रेडिक्टेबल पॉलिसी फ्रेमवर्क दिया, एक आधारभूत फंडामेंटली स्ट्रांग इकोनॉमी की नींव रखी है, ईमानदार व्यवस्थाओं को प्राथमिकता दी है, जिस प्रकार से भ्रष्टाचार मुक्त आज आके व्यापार कर सकते हैं आदमी भारत में, इन सब चीजों का प्रमाण है जो मध्यम वर्ग भी देखता है कि उनके भी मौके बढ़े हैं। और मैं समझता हूं आगे आने वाले दिनों में ये मौके और लगातार बढ़ते जाएंगे। मध्यम वर्ग की आमदनी भी बढ़ते जा रही है और लग, लगभग अब आज की स्थिति यह है कि जो घटी है महंगाई उसमें भी पल्सेस की घटी है, ऑयल्स की घटी है, फैट्स की घटी है, टमेटो, पटेटो, अनियन जो एक ज़माने में बहुत गंभीर स्थिति में रहता था, प्राइस कंट्रोल नहीं रहती थी, तीनों की कीमतें संयम में है। तो मैं समझता हूं मध्यम वर्ग को भी इसका लाभ मिल रहा है। साथ ही साथ ईज ऑफ लिविंग पे बहुत जोर दिया गया, जिससे लोग के दिनों दिन की जो दिनचर्या में जो समस्याएं आती थी पहले, उससे भी निजात दी है। तो मध्यम वर्ग मैं मानता हूं पूरे देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पर विश्वास करते हैं और प्रधानमंत्री मोदी जी के जो कार्य रहे हैं उससे संतुष्ट हैं।
गुजरात एक ऐसा राज्य है पीयूष जी कि जो व्यापार वाणिज्य के लिए काफ़ी जाना जाता है। यहाँ ऐसा कहा जाता है कि गुजरात की हवा में व्यापार है और यहाँ के लोगों के डीएनए में व्यापार है। वैश्विक एनर्जी क्राइसिस अभी चल रही है और ऐसी स्थिति में गुजरात एक सबसे बड़ा एक्सपोर्ट करने वाला स्टेट है, तो आने वाले समय में किस तरीके से आप इस एनर्जी क्राइसिस को, को काउंटर करने के लिए क्या रणनीति है केंद्र सरकार की? क्योंकि मोरबी हो या हमारा भावनगर हो, हर जगह पर एक्सपोर्ट का सबसे बड़ा व्यापार चलता है, आप जानते हैं।
आपको शायद ये जानकारी होगी कि मोरबी की सेरेमिक का एक्सपोर्ट जिस तेज गति से बढ़ रहा है यहाँ से, और उसमें भी फिर एक बार एंटी डंपिंग ड्यूटी लगने के बाद जीसीसी देशों द्वारा चार देशों ने उसको हटा दिया है। सऊदी अरेबिया से हमारी बातचीत चल रही है और उसके कारण मोरबी में बहुत वृद्धि हुई है एक्सपोर्ट की। उसी प्रकार से मोरबी में नेचुरल गैस अब पाइप से मिलने लग गया है, जिससे उनका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कंपेटिटिव होने से वो आज विश्व में किसी के भी साथ कंपीट कर सकते हैं। ऐसे ही गाथा आप गुजरात में अलग-अलग इंडस्ट्री की देखने को मिलेगी। डायमंड इंडस्ट्री है, विश्व का 90% और भारत का 99% डायमंड आज गुजरात में पॉलिश होते हैं।
जी।
टेक्सटाइल इंडस्ट्री में तो अद्भुत काम हुआ है गुजरात में, चाहे वो सूरत हो चाहे वो अहमदाबाद हो, अद्भुत दुनिया में टेक्सटाइल भारत, अ, गुजरात से जा रहा है। जब हमें हर घर तिरंगा देश भर में मनाना था, जिसमें लगभग 20 करोड़ झंडों की आवश्यकता थी देश भर में, राज्य सरकारों की, प्राइवेट सेक्टर से, मार्केट में, ई कॉमर्स साइट्स में, पोस्टल ऑफिसेज में, अंदाजा आया 20 करोड़ झंडे चाहिए। तो हम किसकी तरफ देखते हैं? गुजरात की तरफ। और मुझे बड़ी आनंद होती है आप सबके साथ शेयर करते हुए कि आधे से ज्यादा झंडे जो पूरे देश में लगे वो गुजरात से बन के पूरे देश में गए और पूरे देश ने दुनिया को एकता और एकजुटता का जो संदेश दिया, जो संदेश दिया भारत कैसे आजादी का अमृत महोत्सव एक होके मिलके मना रहा है, उसमें गुजरात का सबसे बड़ा योगदान था। मैं समझता हूं आगे आने वाले दिनों में एनर्जी सेक्टर में भी जो प्लान्स ग्रीन हाइड्रोजन किए हैं, ग्रीन अमोनिया किए हैं, जो भारत को भी एनर्जी सिक्योरिटी देगा और भारत से निर्यात भी किया जाएगा विश्व भर, उसका भी केंद्र गुजरात बनेगा।
जी जी।
धोलेरा में कई कंपनियों ने अपने प्लान्स बनाने शुरू किए हैं।
जी।
रिन्यूएबल एनर्जी बनाएंगे, नवीकरणीय ऊर्जा से ग्रीन हाइड्रोजन बनाएंगे, ग्रीन हाइड्रोजन को कन्वर्ट करेंगे ग्रीन अमोनिया में, जिसको फिर हम निर्यात कर सकते हैं। उल्टे एक कोइंसिडेंस है कि आज भी एक कंपनी ने मुझे बताया कि वो 4000 मेगावाट नवीकरणीय ऊर्जा बना के उसको ग्रीन हाइड्रोजन और ग्रीन अमोनिया बना के गुजरात से एक्सपोर्ट करने जा रही है। आज की बात है, आज मेरी मीटिंग हुई।
जी जी।
तो अपार संभावनाएं हैं, गुजरात में वृद्धि बहुत तेज गति से होगी और जिस प्रकार से ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में गुजरात ने पहल की है, अलग-अलग काम किए हैं, जिस प्रकार से दुनिया देखती है कि गुजरात में आके व्यापार बड़े सरलता से हो सकता है, जिस प्रकार से लोगों ने महसूस किया है बिजली सुनिश्चित है 24 घंटे, पानी सुनिश्चित है, क्वालिटी ऑफ लाइफ अच्छी है, मैं यहाँ पे रियल एस्टेट वगैरह की कीमतें रीजनेबल हैं, कोई अनाप शनाप महंगाई नहीं है।
जी।
तो मुझे लगता है कि गुजरात का भविष्य बहुत उज्जवल है।
और दुनिया भर की कंपनियां जब हमारे पास आती हैं तो हम तो देश के वाणिज्य और उद्योग मंत्री के नाते पूरे देश का गुणगान गाते हैं, पर लोग आना चाहते हैं गुजरात और गुजरात में अपना व्यापार करना चाहते
जी। पीयूष जी, ये सारी बातें वाणिज्य से रिलेटेड हो गई, व्यापार वाणिज्य जो कि गुजरात का डीएनए है। फिर से मैं आपको 2022 के इस विधानसभा चुनाव की ओर ले आता हूं और आपसे खास तौर पर मैं ये जानना चाहूंगा कि ये तीसरा मोर्चा जो आया है, जो चुनौती लगातार आपको दे रहा है, भारतीय जनता पार्टी की अगर बात करें, मैंने यहाँ पर काफ़ी सारे चुनाव कवर किए हैं, 2012 हो गया, 2017 हो गया, जो वोट शेयर है वो कहीं ना कहीं नीचे जाता है। हम 2002 से भी अगर चुनाव के वोट शेयर की, आप भारतीय जनता पार्टी के वोट शेयर की बात कर लें, सामने की तरफ congress की अगर बात करें तो congress का कंसोलिडेटेड वोट शेयर रहा है 39% टू 41% से नीचे कभी नहीं गया है। तो आप कैसे मानते हैं कि इस बार रिकॉर्ड ब्रेक जीत आपको मिलेगी?
हैं। देखिए, मोर्चे तो अलग-अलग खड़े होते हैं और हर बार खड़े होने का हर एक को छूट है, जो भी मैदान में आना चाहे, ये डेमोक्रेसी है, एवरीबॉडी इज वेलकम.
जी।
इस बार का जो परिस्थिति में फर्क मुझे देखने को मिली, एक तो congress हर बार लड़ाई में दिखती थी, इस बार congress लगभग लड़ाई में बहुत कम दिख रही है। आखिर आप सोचिए, भारत जोड़ो यात्रा गुजरात में नहीं लाना, हिमाचल में नहीं लाना, चुनाव दो राज्यों में चल रहा है और यात्रा दक्षिण भारत में घूम रही है, ये कैसी यात्रा हुई? उन्हीं के महासचिव, महासचिव हैं हमारे, एटलीस्ट राज्यसभा में चीफ विप हैं जयराम रमेश जी का हाल का ही कुछ दिनों पहले का आप ट्वीट देख लीजिए, उन्होंने स्वयं, और मेरे लिए तो बड़े आश्चर्य की बात थी कि इतना उच्च स्तरीय नेता स्वयं ट्वीट कर रहा है कि congress भारत जोड़ो यात्रा से डोर टू डोर कैंपेनिंग कर रही है, जो हमने कई वर्षों में छोड़ दिया था और शायद सत्ता में रहने के कारण हमारा लोगों से कनेक्ट छूट गया है, जो हम वापस जोड़ना चाह रहे हैं। ये उनका स्वयं का ट्वीट है, आप निकाल लीजिए, चार पांच छह दिन पहले का ट्वीट है। मैं हैरान हो गया कि वो वास्तव में देखिए, जब पावर में थे तो लोगों से तो कनेक्ट ज्यादा बढ़ना चाहिए। हमें आज इसलिए विश्वास है, हमें आज इसलिए कॉन्फिडेंस है कि प्रधानमंत्री मोदी जी का जो लोकप्रियता है, जो हमारा काम रहा है आठ वर्षों का, उसको मद्देनजर रखते हुए इस चुनाव में ऐतिहासिक विजय होगी, क्योंकि हमने सत्ता में रहते हुए लोगों का कनेक्ट बढ़ाया बजाय कि उसको घटाना। हमने लोगों के काम किए बजाय के लोगों से मुंह कसना।
2017 के नंबर
हमने लोगों के हित के काम किए और देश को मजबूत बनाने का काम। इससे हमारा कॉन्फिडेंस प्रबल है कि हम ऐतिहासिक विजय लेंगे।
2017 में महज निन्यानवे सीटों में सिमटना पड़ा था भारतीय जनता पार्टी को, और 2017 के चुनाव की स्थितियां क्या थी आप जानते हैं।
आज congress का एक सीधा आरोप ये भी है कि आम आदमी पार्टी भारतीय जनता पार्टी की बी टीम है और कहीं ना कहीं वही congress का वोट काटेगी और आपको बम्पर जीत मिलेगी, क्या कहेंगे?
देखिए भाई साहब, 2017 की परिस्थितियां थोड़ी विपरीत थी, वो आपको भी उसकी जानकारी, आप तो गुजरात के बड़े जाने माने पत्रकार हैं, यहाँ की स्थितियों को जानते हैं। कुछ गलत फहमियां थी एक विशेष वर्ग में जिसको फिर मिटा दिया गया और आज वो पूरा वर्ग एक चट्टान की तरह मोदी जी के साथ खड़ा है, अमित भाई के साथ खड़ा है।
जी,
तो मेरा मानना है कि 2017 की एक विशेष परिस्थिति में वो हुआ, लेकिन उसके बाद तो परिस्थिति एकदम 180 डिग्री बदल गई है। और मेरे हिसाब से इस चुनाव में पूरा समाज पूरी ताकत के साथ भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़ा है। गुजरात का हर वर्ग आज मोदी जी के, अमित शाह जी के काम से अवगत है। उन्होंने देखा है कि जिस प्रकार से कानून व्यवस्था गुजरात की गत 20 वर्षों में सुधरती गई है, आखिर वो दिन क्या थे जब अहमदाबाद में लगातार कोई ना कोई रायट की खबर आती थी, कभी ना कभी कोई कर्फ्यू, कोई मारामारी। माननीय अमित शाह जी ने उस दिन बताया कि पोरबंदर में तो कानून व्यवस्था जैसी चीज ही नहीं थी, जेल बंद करना पड़ गया था।
जी,
ऐसे अलग-अलग गुजरात के इलाकों में जो चरमरा गई थी कानून व्यवस्था आज से 20-22 साल पहले, उसको सींचा गया है, उस पर मेहनत की गई है, उस पर पूरी कश्मकश करके आज ये स्थिति हो गई कि आज रात को 2 बजे 3 बजे भी बाहर जाओ फरसान खाने या ढोकला खाने या जलेबी गाठिया खाने, तो मुझे लगता है महिलाएं भी आपको दिखेंगी, सब स्कूटी के ऊपर भी महिलाएं आपको रात को 2 बजे गुजरात में कोई जगह पे चले जाओ दिखेंगी।
गाठिया खाने,
ये जो लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति आई है, जिस प्रकार से यहाँ पे व्यवस्थाएं सुधरी हैं, जो एक प्रकार से इंफ्रास्ट्रक्चर सुधरा है, साबरमती रिवर फ्रंट ऐसा किधर देश में और देखने को मिला है क्या? स्टैच्यू ऑफ यूनिटी, लोगों को लगा जैसे सिर्फ एक 182 मीटर की विश्व की सबसे बड़ी स्टैच्यू बनाई, कि प्रधानमंत्री मोदी जी की जो कल्पना थी, ऑफ कोर्स सरदार पटेल को हमने साधुवाद करना है, उनकी, उनको एक नमन करने के लिए, उनकी, उनको एक सही मायने में श्रद्धांजलि देने का काम तो किया ही। और ये बड़े दुर्भाग्य की बात है कि congress का कोई नेता आज तक केवड़िया जाके उस स्टैचू पे अपनी श्रद्धांजलि नहीं दी है किसी ने। लेकिन उस बात को छोड़ो, प्रधानमंत्री मोदी जी ने उसके माध्यम से एक पूरे इलाके को जो आर्थिक वृद्धि दी है, जो एक मौका दिया नए डेवलपमेंट का, वहाँ होटल आ रहे हैं, वहाँ पे टूरिस्ट लाखों करोड़ों की संख्या में टूरिस्ट आ रहे हैं, वहाँ मीटिंगें हो रही हैं, वहाँ अलग-अलग प्रकल्प शुरू हो गए हैं, साउंड एंड लाइट शो हो, चाहे नेचर पार्क हो, चाहे जंगल सफारी हो। मैं, मैं समझता हूं जो पूरी कल्पना माननीय प्रधानमंत्री जी ने की है वो वहां पे लगभग एक लाख करोड़ की अर्थव्यवस्था क्रिएट कर देगी केवड़िया केवड़िया अकेले में। तो प्रधानमंत्री मोदी जी की सोच छोटी नहीं होती है, वो ऑलवेज बड़ी सोच लेके चलते हैं। और गुजरात ने इसका लाभ आज 21-22 वर्षों तक लिया है और आगे कई कई दशकों तक गुजरात मोदी जी का और मोदी जी की बड़ी सोच का लाभ आगे भी लेते रहेगा।
आपने सौराष्ट्र का दौरा किया है, आपने उत्तर गुजरात का दौरा किया है, ये दोनों क्षेत्र ऐसे थे जो 2017 के विधानसभा चुनाव में वहां से आपको काफी कम सीटें मिली थी। मेरा सवाल आपसे ये है कि चुनाव तो है, अब कुछ ही दिनों में मतदान भी होना है, लेकिन वो पृष्ठभूमि नहीं बन रही है अभी भी, और शायद यही वजह है कि विपक्ष आरोप लगा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी उनको जो पहले गालियां दी गई थी या उनके बारे में जो अपशब्द इस्तेमाल किए गए थे, उन्हीं सारी चीजों को आज रिपीट कर रहे हैं।
देखिए, जो सच्चाई है, जिस प्रकार की राजनीति विपक्षी दलों ने चलाई है, झूठ फरेब की राजनीति, जिस प्रकार के झूठे वादों की राजनीति, इसके बारे में जनता को अवगत कराना ये तो हमारा राजनीतिक काम है।
जी,
हम सब राजनीति से में काम कर रहे हैं। और रही बात प्रधानमंत्री जी जो एक प्रकार से आज प्रदेश में जो लोकप्रियता रखते हैं, उसको तो हम दिनों दिन देख ही रहे हैं, वो बढ़ते ही जा रही है और लोगों का जुड़ाव है। अब मैं जिस दिन सूरत था उस दिन मैंने न्यूज़ आर्टिकल देखा कि माननीय प्रधानमंत्री जी हमारे कार्यालय कमलनयन गए थे। अब वहां पे वो कार्यकर्ताओं के साथ सीधा आंगन में ही बैठ गए। हर एक व्यक्ति को, हर एक कार्यकर्ता को नाम से पहचानते, नाम से पूछ रहे थे घर में क्या चल रहा है, भाभी कैसी है, बच्चे कैसे हैं। जब वो जिस जिस इलाके में गुजरात में जाते हैं तो उनका जो प्यार, उनका जो स्नेह हमारे कार्यकर्ताओं के साथ है, सामान्य समाज के प्रतिष्ठित व्यक्तियों के साथ है, वो गुजरात की जनता कभी भूल ही नहीं सकती है। और वो जो प्यार का रिश्ता है प्रधानमंत्री मोदी जी का और गुजरात की जनता का, वो जनता का, वो जो अपनापन है, वो अपने आप में परिवार के अपनेपन से भी ज्यादा है। और वो अपनेपन को लोगों ने कोई भी अशब्द इस्तेमाल कर लें, कोई भी बुरी गाली गलौज कर लें, कोई वो प्यार का रिश्ता प्रधानमंत्री मोदी जी का और गुजरात के नागरिकों का कोई उनसे छीन नहीं सकता। ये झूठे वादे, ये झूठे भ्रम, ये गुमराह कर सकते हैं कुछ समय के लिए, पर अल्टीमेटली लोग समझते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी जी उनके मित्र हैं, उनके परिवार के सदस्य हैं और उनके साथ जो जुड़ाव है वो परमानेंट है। आपने सत्रह में जो गलत फहमियां थी उसको कितनी जल्दी रिपेयर हो गया 2019 में देखा, एक एक सीट पे रिकॉर्ड मार्जिन। मतलब सूरत का, मैं अभी सूरत था इसलिए वो आंकड़ा देख रहा था, छिहत्तर प्रतिशत वोटर ने भारतीय जनता पार्टी को वोट दिया, 76.8%। अब ऐसा कहां देखने को मिलता है? गुजरात में ही देखने को मिलता
नरेंद्र मोदी को यहाँ के लोग अपने घर का बेटा मानते हैं, लेकिन अब तो केजरीवाल भी ये कहने लगे हैं कि यहाँ का हर बच्चा बच्चा और हर बूढ़ा बुजुर्ग है उनको भाई कहता है और उनको उनकी समस्या बताता है, और केजरीवाल का ये दावा है कि वो उनकी समस्याओं का समाधान उनका बेटा कर, बनकर सॉल्व करेंगे।
है। भाई साहब, इसमें सिर्फ फर्क एक है कि प्रधानमंत्री मोदी जी को अपने घर का बेटा, अपना भाई, अपना बुजुर्ग, ये जनता कहती है, मोदी जी नहीं कहते हैं। केजरीवाल जी को खुद को कहना पड़ता है कि यहाँ की जनता मुझे अपना बेटा मानती है। जब जनता कहे तब तो कुछ बात बनेगी, खुद अगर कहना पड़े कि मैं, मेरे को तो यहाँ की जनता अपना बेटा मानती है, अब मैं आके यहाँ दावा करूं कि यहाँ की जनता मुझे अपना भाई मानती है, उसमें क्या मतलब है? पर मोदी जी को अपना बेटा, अपना परिवार का सदस्य मानती है, ये मोदी जी को नहीं कहना पड़ता है, ये यहाँ की जनता कहती है, स्वयं कहती है।
आपको क्या लगता है, आप वरिष्ठ मंत्री हैं, अरविंद केजरीवाल, आम आदमी पार्टी आखिरकार गुजरात से इस चुनाव के बाद में क्या-क्या लेकर जाएंगे, और ख़ास तौर पर एक नेशनल पार्टी का जो उनको दर्जा मिलना है और 2024 उनके टारगेट पर है, भले ही 2022 में यहाँ चुनाव लड़ रहे हैं लेकिन उनके निशाने पर है 2024, गुजरात से क्या मिलेगा आम आदमी पार्टी को?
मुझे तो कुछ दिखता आता जाता दिखता नहीं है। जिस प्रकार से अब मेरे ख्याल से मंच के ऊपर और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के अलावा बाकी तो मुझे प्रचार में भी कोई उनका प्रभाव दिख नहीं रहा है। जनता और कार्यकर्ता भी ऐसे दिख नहीं रहे हैं, जो दिल्ली और पंजाब से थोड़े कार्यकर्ता दिखते हैं वही यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो मेरा तो मानना है कुछ आने जाने है नहीं, यहाँ से जब हार जाएंगे उसके बाद कोई नया मौका ढूंढेंगे, कोई नए जगह पे जाके नए वादे करने की कोशिश करेंगे। पर गुजरात की जनता मुंह तोड़ जवाब देगी, कहेगी कि हमें विकास चाहिए, हमें ईमानदार शासन चाहिए, हमें दिल्ली की तरह लिकर स्कैम वाले लोग इस राज्य में कभी मंजूर नहीं हो सकते। ऐसे लोग जो दारू और शराब के अंदर भ्रष्टाचार करके उस पैसे से गुजरात में चुनाव लड़ने की कोशिश करें और उसमें से पैसा पकड़ा भी जाए, ऐसे पार्टी को कभी गुजरात की जनता सहन नहीं करेगी। गुजरात की जनता बहुत प्रिंसिपल और आदेश रखती है। ये बापू का प्रदेश है और बापू का प्रदेश कभी ऐसी पार्टियों को टॉलरेट नहीं कर सकता।
एक आखिरी सवाल पीयूष जी आपसे पूछना चाहूंगा कि 2024 में क्या अरविंद केजरीवाल लोकसभा चुनाव में एक चुनौती बनकर उभर कर सामने आएंगे गुजरात चुनाव के बाद?
जिस प्रकार से 2014 और 19 के बीच आपने चुनाव देखे, जिस प्रकार से चाहे राज्यों में हो, लोकल लेवल पे और फिर फाइनली लोकसभा का चुनाव, लोगों ने क्या-क्या नहीं आरोप प्रत्यारोप, अक्षत अलग-अलग प्रकार के अनुमान लगाने की कोशिश की थी।
जी,
कहा था कि बीजेपी का बुरा हाल होगा, बीजेपी को तो इधर से 10 सीटें कटेंगी, उधर से 20 कटेंगी। आपने देखा कि लगभग हमारी सीटें देश भर में अलग-अलग इलाकों में बढ़ी, किधर घटी नहीं। यहां तक कि पश्चिम बंगाल तक में हम 18 सीटें जीत गए, गुजरात की रिकॉर्ड सभी सीटें जीते, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, दिल्ली तो आम आदमी पार्टी का गढ़ है, सातों सीटें हम जीते।
जी,
महाराष्ट्र, वो शिवसेना ने बाद में दगा दिया, अब उनके ध्यान में आया, अब वापस आ गई प्रमुख शिवसेना दो चार लोगों को छोड़ के, अब तो गजानन कीर्तिकर भी आ गए, तो अब तो शायद एमपी भी कोई नहीं बचे उनके पास, दो तीन छोड़ के।
जी, जी, जी,
तो मैं समझता हूं कि देश भर में आपने 2019 में भी देखा, मैदान में सबका स्वागत है। और अरविंद केजरीवाल जी, ये डेमोक्रेसी है, वो जिधर लड़ना चाहे लड़े, हम स्वागत करेंगे, लेकिन जनता तय करेगी कि उनको, आपको ध्यान होगा 14 से 19 के बीच आखिर उन्होंने दिल्ली में सरकार चलाई थी, उनका प्रभाव बढ़ाने की हर संभव कोशिश की थी, यूपी में लड़े थे, शायद हिमाचल भी लड़े थे, उत्तराखंड भी लड़े थे।
जी,
2019 में उनका एक एमपी चुन के आया था, अगर आपको याद हो, बाकी सब हार गए थे।
जी,
तो मेरे, मेरे हिसाब से कोई अ, मैदान में है नहीं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की लोकप्रियता दिनों दिन बढ़ते जा रही है और 2024 में फिर एक बार प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी और अधिक मेजॉरिटी के साथ, और बड़ी मेजॉरिटी के साथ जनता के विश्वास, जनता के आशीर्वाद, जनता का प्यार और जो काम किए गए हैं गत 8 वर्षों में और आगे चल के 24 तक 10 वर्षों में केंद्र में और उसके पहले गुजरात में 12 वर्षों में, मैं समझता हूं उनके काम के बलबूते पे देश की जनता हमें और बड़े अधिक मार्जिन से, बड़ी संख्या से प्रधानमंत्री मोदी जी को आशीर्वाद देगी, भारतीय जनता पार्टी को ऐतिहासिक विजय देगी।
एक आखिरी सवाल, छोटा सा जवाब चाहूंगा आपसे। आम आदमी पार्टी को कितनी सीट और बीजेपी को रिकॉर्ड ब्रेक सीटों का आप दावा कर रहे हैं, कितनी सीट?
मुझे तो आम आदमी पार्टी का आंकड़ा किधर कोई दिखता नहीं है, अगर भूल चूक में कुछ किधर आ जाए तो आ जाए। भारतीय जनता पार्टी आज तक के गुजरात के हर रिकॉर्ड को इस चुनाव में तोड़ेगी और एक नया इतिहास रचने जा रही है।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे पीयूष गोयल साहब, जिनका साफ तौर पर कहना है कि इस बार 2022 के इस विधानसभा चुनाव में रिकॉर्ड ब्रेक सीट मिलेगी भारतीय जनता पार्टी को। शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया पीयूष गोयल जी। आपसे अनुरोध है सिर्फ एक मिनट और आपका अतिरिक्त लेंगे। अभय ओझा जी से अनु, हम अनुरोध करते हैं कि आप मंच पर आएं, जी मीडिया के सीईओ, और मोमेंटो भेंट करके।